बाब जी के distributor हमारे परबेंच जी ने इस पर बहुत मेहनत किया और परबेंच भी एकों दिल से सुखरिया आगा कि वो हमेशा मेहनत करते हैं, उनका में दो दिन सिनेमा भी किया उनके साथ बैनर पर वे बेटी की कहानी है और पिता और पुत्र के पीछ में क्या संपंध होता ह जो बाब जी जो देखेगा उसको समझ में आएगा हमें लगता है कि हमारे पिता हमारे लिए कभी सोचते नहीं हमारे लिए गलत करते हैं लेकि उनके जाने के बाद समझ में आता है कि इस दुनिया का कोई भी पिता अपने बेटे के अलावा किसी के बारे में सोचता ही लिए जो आदमी अपने पीता का कदर नहीं करता होगा बाब जी देखने के बाद जिरूर करें क्योंकि बाब जी ऐसे फिलिप बहुत कम बनती है और बाब जी एक बहुत खुबसूरत से निवा बनी है उसमें रीतु सिंग जी ने बहुत अच्छा काम किया हमारे देव पांडी जी बहुत अच्छा डिरेक्ट किया है गोविंदा जी उसमें पडूशर है और सारे लोग जिन लोगों ने उसमें काम किया है मारे प्रिंस भाई उसमें कैमरा में तो जितने लोगों ने काम किया सब का काम बहुत बहतर है और मुझे लगता है कि अपने बेटे को तो नहीं समझ पाता है और बाप के जाने के बाद बेटा को समझ में आता है की नहीं मैं गलत था और बाप जब बेटा पाहिक साथा है तो बाब को लगता है कि मैं गलत था लेकि गलत कौन होता है तो सिनिमा देखिएगा तो बता से रहे कि मुझे लगता है कि लॉग नाउन में जो सिनिमा बन की रेडी थी उसी का थोड़ा भीड़ भार है और भाई देख लिया लो जाग दूनु में जई है लो तुनु प्यार देला तवे कहसरिया तरह लो एक अभी खेसरिया के एक को नाम ना अभी कम से कम पचास को नाम रखे लोग है ऐसे मुझे आप सब लिए आप ऐसे ही प्याइब देते रहे और बाब जी बाब जी के डिस्ट्रीटर हमारे परवें जी ने इस पर बहुत मेहनत किया है और परविट भीया को दिल से सुकरिया आदा कि वह हमेशा मेहनत करते हैं उनका मैं दो दिन सिनिमा भी साइं हैं परविट भीया हूं निसान जी हो या सारे लोग मैं जीने लोग हैं कुछ लोग है जो मुझे महत करते हैं परत्ता उस से कुछ परन परता खूंभी विरोज भी करते तो मौबत से है लगता है तो बसी है बाप जी है, आपके लिटी चोखा है, राजा के याई की बरात, आसी की. मुझे लगता है कि पर्विन विधा के लपकास मेरे लगतार 5-6 फिल्मे हैं which release on a और आने माली सिनेमा भी दोनों मिलके करते है, अच्छा लगता है और विहार के लिए तो मुझे लगठाए कि यह तोनों बड़े मेहनती दोगी तो इश्वर्प इनको हमेशा आगे बढ़ायमे कि शुक्त कावना है तो अधर माई तो अधर नियुक्त